जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा प्यारा सा YouTube channel learning day पे। आज बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन चालू होने वाला आप लोगों का, जो कि है बफर विलयन के बारे में। बफर को हम लोग कहते हैं प्रतिरोधक। आप लोगों का ये जो सीरीज चल रहा है इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर करे जा रहे हैं। जो बच्चे नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको मजा आता है। पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आपको वीडियो मजा आता है तभी सब्सक्राइब करिए, वरना मत करिए, आपको बिल्कुल कोई भी जबरदस्ती नहीं है, ठीक है। तो पहला लेक्चर किस पे था? आईयूपीएसी आप लोगों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दिए गए थे। आज बफर विलयन पे, प्रतिरोधक पे बात करेंगे कि होता क्या है। ये भी बहुत मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, इसको हम लोग बार बार अच्छे से करेंगे। तो <clears throat> बफर विलयन, बफर सोल्यूशन की बात करते हैं। पहले इसकी परिभाषा हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों बच्चों के लिए आया हूँ। हिंदी में लिखा है, इसका मतलब ये नहीं कि आपको अंग्रेजी में नहीं बताया जाएगा। ऐसे विलयन जिनकी क्षारीयता या अम्लीयता आरक्षित होती है। आरक्षित का मतलब क्या होता है? फिक्स्ड। The solution having fixed और कांस्टेंट एसिडिटी और basicity is known as buffer solution. क्या होगी ये? इसकी परिभाषा हो गई, इसकी विशेषताएं। ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि बफर विलयन क्या होते हैं, इनकी विशेषताएं बताइए। ये आपको लघुत्तरीय में भी आ सकता है, या फिर अगर दीर्घ उत्तरीय में आएगा तो आपको क्या पूछ लेगा, इनकी जो क्रियाविधियां होती हैं अम्ल-, अम्लीयता के लिए और क्षारीयता के लिए अलग अलग, ये भी पूछ सकता है। जब भी पांच नंबर में आएगा तो उसके लिए बता रहा हूं। इसकी विशेषताएं एक एक करके पढ़ते हैं। इनका पीएच मान फिक्स होता है, the value of pH, the pH value is fixed constant. And, uh, topic number two, मतलब विशेषताएं नंबर दो जो है वो क्या होगा, इन विलयनों को अधिक समय तक रखने पर, अगर इसको हम बहुत देर तक रखते हैं कहीं एक जगह पर, या फिर उसको हम बहुत लॉन्ग टाइम के लिए रखते हैं एक जगह पे ड्यूरेशन के लिए, तो क्या होगा, या फिर तनुता बढ़ाने पर, तनुता मतलब कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाने पर, ठीक है। सोल्यूशन में जो भी, अ, हमने एसिड लिया है या बेस लिया, अगर उसका कॉन्सेंट्रेशन हम बढ़ाते हैं या घटाते हैं तो इनके पीएच मान पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये इतना इंपॉर्टेंट यहाँ पे लिख रखा है प्रॉपर्टी, यहाँ पे इतनी इंपॉर्टेंट ये कैरेक्टरिस्टिक है कि आपको इसको याद कर लेना। बफर सोल्यूशन का सबसे मेन जो रस होता है वही है कि इसमें पीएच मान पर इसके कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, चाहे आप प्रबल अम्ल ले लीजिए, चाहे आप दुर्बल अम्ल ले लीजिए, चाहे आप प्रबल क्षार ले लीजिए, दुर्बल क्षार ले लीजिए, कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। तीसरा पॉइंट क्या है कि पीएच वैल्यू पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, चाहे बफर एसिडिक सोल्यूशन हो या फिर बेसिक सोल्यूशन हो, बफर एसिडिक हो या फिर बफर बेसिक हो, दोनों में भी क्या होगा, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। देखिए यही प्रॉपर्टी का जस्ट इलेबोरेशन, मतलब यहाँ पे थोड़ा सा और एक्सप्लेन करके लिखा गया है कि चाहे प्रबल अम्ल हो या फिर प्रबल क्षार हो, इनको मिलाने पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो आपको प्रॉपर्टीज क्लियर हो गई। अब चौथा नंबर प्रॉपर्टी पढ़ते हैं कि यदि कोई रासायनिक क्रिया बफर माध्यम में हो रही है, बफर माध्यम का मतलब बफर मीडियम में हो रही है। बफर मीडियम क्या होता है, जहां पे, अ, दुर्बल अम्ल हमने लिया है, हमने, अ, क्या लिया, कट, अ, दुर्बल अम्ल लिया या फिर हमने प्रबल अम्ल लिया है। अगर उनके साथ हम क्या करते हैं कि हम क्या मिलाते हैं, एक अगर हमने यहाँ पे स्ट्रॉन्ग एसिड लिया है और उसके साथ अगर हम वीक बेस मिलाते हैं, दुर्बल क्षार लिया और हमने क्या ले लिया, प्रबल अम्ल ले लिया, तो इसी को क्या कहते हैं, जो यहाँ से बनता है उसको हम कहते हैं कि ये प्रबल अम्ल होता है, या फिर ये प्रबल क्षार जो आपस में मिलकर के बनाता है इसको कहते हैं, इसको कहते हैं बफर सोल्यूशन या फिर बफर विलयन, इसी को हम कहते हैं। तो एक एक करके हम प्रॉपर्टीज अच्छे से पढ़ते हैं। यहाँ पे वही बता रहा है कि उसी माध्यम का मान जो होगा सदैव स्थिर रहता है, ठीक है। अगर कोई भी रासायनिक क्रिया होती है तो उसमें जो उसका बफर मीडियम होगा वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा, स्थिर रहेगा। इनके प्रकार, प्रकार कितने होते हैं, types of buffer solution, acidic buffer solution and basic buffer solution.
ठीक है, इसमें इसकी हो सकता है नोट्स आप लोगों को प्रोवाइड करा जाएगा, यही चीज आपको लिख करके आना है कॉपी में। अगला क्या है, सबसे पहले पढ़ते हैं अम्लीय प्रतिरोधक घोल, एसिडिक बफर सॉल्यूशन। क्या है? Acidic buffer solution, acidic buffer solution इसको क्या कहते हैं? सबसे पहले देखिए एसिडिक बफर सॉल्यूशन बनाता कौन है, जहां पे वीक एसिड, दुर्बल अम्ल और स्ट्रॉन्ग बेस, प्रबल क्षार मिलते हैं, तो जो ये साल्ट बनता है, लवण बनता है, तो यहाँ पे किसकी किसका रिएक्शन होता है, ये होता है एसिडिक बफर का या फिर अम्लीय प्रतिरोधक घोल का ये एग्जाम्पल होता है। वीक एसिड क्या हो गया, C H three C O H हो गया, एसिटिक एसिड हो गया, और सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड जो हो गया, NaOH हो गया, वो हो गया प्रबल क्षार। इन दोनों को जब मिलाएंगे तो यहां से Na प्लस आयन और OH माइनस आयन दोनों अलग अलग हो जाएंगे। Na प्लस आयन जो होगा वो C H three C O O minus और C H three C O A plus और OH माइनस से यहाँ पे निकलेगा, तो C H three C O minus और Na प्लस यहाँ पे मिल जाएगा, और H प्लस और OH माइनस यहाँ पे जाकर के मिल जाएगा, तो क्या बना लेगा, Na प्लस OH माइनस। यहाँ से वाटर मिल जाएगा और यहाँ से सोडियम एसीटेट एक लवण मिल जाएगा, साल्ट मिल जाएगा आपको। ये हो गया अम्लीय प्रतिरोधक घोल का एग्जाम्पल। दूसरा क्या पढ़ेंगे, क्षारीय प्रतिरोधक घोल। इसमें क्या होता है, वीक बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड, प्रबल क्षार, प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार यहाँ पे मिलाते हैं। तो दुर्बल क्षार का उदाहरण क्या है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड NH4OH, और प्रबल अम्ल का उदाहरण क्या हो गया, हाइड्रोक्लोरिक एसिड हो सकता है, सल्फ्यूरिक एसिड हो सकता है, ठीक है, फास्फोरिक एसिड हो सकता है। ये सारे क्या होते हैं, प्रबल अम्ल होते हैं। इन दोनों के अभिक्रिया करने के बाद, रिएक्शन करने के बाद क्या बनेगा, एक साल्ट बनता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, अमोनियम क्लोराइड कहते हैं, N H four C L plus hydro, वो यहाँ पे क्या निकलता है, हाइड्रोजन ऑक्साइड या फिर पानी निकलता है, वाटर निकलता है। क्लियर हो गया। ये क्षारीय प्रतिरोधक घोल का उदाहरण होता है। मैं आपको इसका नोट्स बिल्कुल प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। Mechanism of buffer solution, buffer solution की क्रियाविधि क्या होती है, क्योंकि इनमें दो क्रियाविधि होगी, एक अम्लीयता के लिए होगी, एक क्षारीयता के लिए होगी। तो पढ़ते हैं पहले मैकेनिज्म, क्रियाविधि होती क्या है। किसी प्रतिरोधक विलयन में सूक्ष्म मात्रा में, सूक्ष्म मात्रा मतलब कम मात्रा में अम्ल या क्षार मिलाने पर, मतलब कोई भी बफर सोल्यूशन है, ठीक है। बफर सोल्यूशन का मतलब मैंने बताया कि आपने वीक एसिड लिया और स्ट्रॉन्ग बेस लिया, यहां से जो आपका साल्ट बनता है, जो आपका लवण बनता है, ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है बफर सोल्यूशन। जो यहाँ पे साल्ट बनता है और प्लस यहाँ पे जो वाटर बनता है, ये दोनों मिलकर के क्या बनाते हैं, बफर सोल्यूशन यही बनाते हैं। अगर इनमें क्या करते हैं, हम सूक्ष्म मात्रा में, कम क्वांटिटी में क्या करते हैं, एसिड या फिर बेस मिला देते हैं, तो पीएच मान के परिवर्तन के लिए जो प्रतिरोध उत्पन्न होता है, ठीक है, अभी मैं समझाता हूं कि पीएच मान जो होता है, पीएच मान क्या होगा, जैसे यहाँ पे एक वीक एसिड है, स्ट्रॉन्ग बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस हो गया तो इसके पास क्या होगा, हाइड्रोक्साइड आयन होगा। वीक एसिड है तो इसके पास कम मात्रा में, इसकी सांद्रता H प्लस आयन की क्या होगी, कम होगी, इसकी कॉन्सेंट्रेशन कम होगी, जबकि OH माइनस की जो कॉन्सेंट्रेशन होगी वो ज्यादा होगी। तो जब हम यहाँ पे आ, क्या करेंगे, एक अम्ल मिलाएंगे या फिर क्षार मिलाएंगे, तो उसी के हिसाब से क्या करेगा, इसके रिएक्शन की गति को कद कम कर देगा, रिएक्शन की गति को कम कर देगा, तो OH माइनस की जो सांद्रता है वो कम हो जाएगी। OH माइनस की सांद्रता कम होने के बाद इसके पीएच पर बिल्कुल भी प्रभाव नहीं पड़ेगा अगर हम यहाँ पर कोई भी क्षार अधिकतर ऐड करते हैं तो। तो उस रासायनिक अभिक्रिया को हम क्या कहते हैं, बफर क्रिया कहते हैं। क्लियर हो गया कि आपको बफर विलयन में सूक्ष्म मात्रा में अगर आप अम्ल या क्षार मिलाते हैं तो पीएच मान के परिवर्तन के लिए जो प्रतिरोध, जो बफर उत्पन्न होता है उसी को हम क्या कहते हैं, रासायनिक अभिक्रिया को बफर क्रियाएं कहते हैं। क्लियर? अभी मैं एक एक करके समझाता हूं आपको। अम्लीय, अम्लीय प्रतिरोधक घोल की क्रियाविधि, अम्लीय मतलब एसिडिक, किसकी बात करेंगे, एसिडिक बफर सोल्यूशन की mechanism, mechanism of acidic buffer solution. इसमें हमने उदाहरण क्या लिया, यहां पे हमने लिया वीक एसिड, क्या लिया हमने, दुर्बल अम्ल लिया, क्या लिया, दुर्बल अम्ल लिया यहाँ पे। इसके बाद जब इसको हम तोड़ेंगे, इसका डिसोसिएशन होगा, इसका विघटन होगा, तो क्या बनेगा, C H three C O O M minus ion बनेगा और एक एच प्लस आयन बनेगा, एक केटायन बना, एक एनायन बना, एक धनायन बना, एक ऋणायन बना। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, अब देखिए C H three C O minus है, वीक एसिड था, तो ये क्या होगा, कम आयनाइज होगा। कम आयनाइज का मतलब हाइड्रोजन प्लस जो आयन यहाँ पे निकला है, एच प्लस आयन जो निकला है, इसकी सांद्रता क्या होगी, कम होगी, इसकी कॉन्सेंट्रेशन क्या होगी, कम होगी, ठीक है, क्योंकि ये वीक एसिड था। जितना ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड होगा उतनी अच्छी उसकी कॉन्सेंट्रेशन या सांद्रता होती है। अब हमने यहाँ पे जो साल्ट लिया, ये साल्ट कैसे बनता है, ये साल्ट बनता है जब आपने वीक एसिड लिया और प्लस आपने यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बेस लिया। स्ट्रॉन्ग बेस मतलब आपने प्रबल क्षार लिया और एक दुर्बल अम्ल लिया, तो यहां से क्या बनता है, C H three C O O N A और प्लस एच टू ओ मिलता है, वाटर मिलता है हमको, ठीक है। तो ये जो यहाँ पे साल्ट आपको लवण मिला, ये अगर डिसोसिएट होगा, टूटेगा, तो C H three C O O minus और एन ए प्लस आयन में टूटता है। यहां पे अगर आप देखेंगे कि ये अधिक आयनिक होगा, C H three C O O minus, acetate ion जो होगा यहाँ पे वो अधिक आयनित होगा, और सोडियम प्लस आयन होगा ये भी अधिक आयनित होगा। अधिक आयनित का मतलब मोर आयोनाइज होगा। अब इसके बाद हम आपको समझाते हैं कि C H three C O H से ये बना था। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे अभी तक तो हमारा ये बफर सोल्यूशन था, ये क्या बना था, ये बफर सोल्यूशन से ये लवण हमको मिला था और यहाँ पे वाटर मिला था। अब इसी वाटर में क्या करते हैं हम, देखिए मिलाते हैं, क्या मिलाते हैं हम यहाँ पे, हाइड्रोक्लोरिक एसिड मिलाते हैं या फिर एच सी एल मिलाते हैं, जो कि एक स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। ये जो हमारा बफर सोल्यूशन बना है वो किसके लिए बना है, वीक एसिड के लिए बना है, दुर्बल अम्ल के लिए बना है। और यहाँ पे हम क्या मिला रहे हैं, यहाँ पे हम मिला रहे हैं प्रबल अम्ल मिला रहे हैं, दुर्बल अम्ल वाले में प्रबल अम्ल मिला रहे हैं। इस किसमें टूटेगा, H प्लस आयन में और Cl माइनस आयन में टूटेगा। टूटने के बाद H प्लस की यहाँ पे जो सांद्रता होगी वो ज्यादा होगी, ठीक है। अब देखिए जो अब H प्लस आयन आने से क्या होगा, यहाँ पे C H three C O H बन रहा था, यहाँ पे ना C H three C O H ही बन रहा था, यही वीक एसिड था। अब अगर हम यहाँ पे NaOH, अगर हमने स्ट्रॉन्ग बेस ले लिया, अभी हमने स्ट्रॉन्ग एसिड के लिए लिया, अब स्ट्रॉन्ग बेस के लिए लेते हैं, तो यहाँ पे Na प्लस और OH माइनस आयन निकलता है, Na प्लस और OH माइनस आयन निकलता है। और यहां पर जो हमने वाटर लिया था, अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, ये H प्लस आयन जो यहां से निकला और OH माइनस जो यहां से निकला, ये दोनों आपस में क्या करेंगे, मिल जाएंगे। मिल जाने के बाद क्या बना लेंगे, वाटर बना लेंगे। क्या बना लेंगे, H टू ओ वाटर बना लेंगे। क्लियर हो गया। ये दोनों अगर वाटर बना लेंगे तो जो यहाँ, यहाँ पे H प्लस आयन की जो सांद्रता थी ये ज्यादा थी, यहाँ पे OH माइनस आयन की भी सांद्रता ज्यादा थी, क्योंकि ये प्रबल क्षार था, ये प्रबल अम्ल था, दोनों में इसमें H प्लस की सांद्रता ज्यादा थी, यहाँ पे OH माइनस की आयन की सांद्रता ज्यादा थी। तो दोनों आपस में मिलकर के क्या बना लेंगे, वाटर बना लेंगे। वाटर मिलते ही क्या हो जाएगा, ये उदासीन हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा। तो बिल्कुल भी पीएच मान पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, चाहे हम स्ट्रॉन्ग एसिड ऐड करें या स्ट्रॉन्ग बेस ऐड करें। थोड़ा सा आप लोगों को टफ लग रहा होगा, लेकिन आप रिएक्शन से अगर अभिक्रियाओं से समझेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा।
अब देखिए इनमें देखिए रिजल्ट क्या मिलता है वही आपको समझना है। इस प्रकार साम्यावस्था इक्विलिब्रियम पर बनाए रखने के लिए, साम्यावस्था बनाए रखने के लिए कि पीएच मान पे बिल्कुल भी चेंज ना आए, एसिटिक एसिड जो, एसिटिक अम्ल जो है वो ज्यादा से ज्यादा आयनाइज होता रहेगा, उसका ज्यादा से ज्यादा आयनीकरण होता रहेगा। ठीक है मेरे दोस्तों, प्यारे दोस्तों, समझ में आ रहा है आप लोगों को। और दूसरा क्या होगा कि एसिटिक आयन जो बना है या साल्ट जो बना है या जो एसिटिक अम्ल है, इसके सांद्रण में कोई विशेष परिवर्तन नहीं होगा, इसके कॉन्सेंट्रेशन में कोई भी विशेष परिवर्तन नहीं होगा। एसिटिक आयन में जो C H three C O O minus बना था और यहाँ पे जो साल्ट बना था क्या बना था, C H three C O O N A बने था, और ये जो एसिटिक एसिड था C H three C O O H के कॉन्सेंट्रेशन पर आपके बिल्कुल भी कॉन्सेंट्रेशन पर बिल्कुल भी प्रभाव नहीं पड़ेगा और पीएच भी ज्यादा चेंज नहीं होगा। यही मैं आपको बताना चाह रहा हूं। बफर सोल्यूशन का आपको जो निष्कर्ष निकालना वो यही निकालना है कि पीएच पर कोई भी प्रभाव ज्यादा नहीं पड़ेगा। क्लियर हो गया? ये हमने यही तीनों प्रॉपर्टीज आपको लिखनी है ये रिएक्शंस बनाने के बाद। अगर आपको मैकेनिज्म क्रियाविधि लिखने के लिए आता है तो बार बार तो आता ही है, लेकिन आप देखिए अगर आपके पेपर में आता है तो आप ऐसा ही करिएगा। और फिर पढ़ते हैं mechanism of basic buffer solution. क्षारीय घोल की बात करते हैं, क्षारीय प्रतिरोधक घोल की बात करते हैं, इसकी क्रियाविधि की बात करते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या लिया, वीक बेस लिया। वहां पे हमने स्ट्रांग बेस लिया था, मतलब स्ट्रांग हमने वहां पे वीक एसिड लिया था, यहाँ पे हमने क्या लिया, वीक बेस लिया है। हमने यहाँ पे दुर्बल दुर्बल क्षार लिया। दुर्बल क्षार को जब हम तोड़ेंगे, डिसोसिएट करेंगे तो क्या होगा, अमोनियम आयन और हाइड्रोक्साइड आयन में टूटेगा। तो क्या हो रहा है यहाँ पे, ये कम आयनित होगा क्योंकि वीक बेस था, वीक बेस है तो ये क्या होगा, आयनाइजेशन इसका कम होगा। मतलब कहने का है कि OH माइनस की जो सांद्रता होगी वो यहाँ पे कम होगी। अब हमने यहाँ पे क्या ले लिया, सोडियम हाइड्रोक्साइड स्ट्रॉन्ग बेस ले लिया हमने, हमने ले लिया प्रबल क्षार, तो ये Na प्लस और OH माइनस में टूट जाएगा। ठीक है, अब यहीं से क्या होगा, NH4 प्लस और OH माइनस, स्ट्रॉन्ग बेस हमने ऐड किया तो ये यहां से अमोनियम हाइड्रो अमोनियम आयन उठाएगा और हाइड्रोक्साइड आयन के साथ मिलकर के अमोनियम हाइड्रोक्साइड बना लेगा। फिर से ये क्या होगा, हमने इसको बाहर से ऐड किया है, जबकि बफर सोल्यूशन हमारा इसका बना रहा था खाली, हमारा बफर सोल्यूशन किसका बनेगा, इसका बनेगा। और हमने इसको बाहर से जो कुछ बूंदें हम ऐड नहीं कर रहे हैं अम्ल की या फिर क्षार की, तो वो वहां पे हमने क्या लिया है, स्ट्रॉन्ग बेस लिया है, प्रबल क्षार लिया, वहां ऐड किया हमने, तो ये दोनों में अलग अलग टूटा, सोडियम प्लस आयन और हाइड्रोक्साइड आयन में। तो यहां से हम क्या करेंगे, इसका अमोनियम आयन उठाए और यहाँ पे हाइड्रोक्साइड आयन उठाए, दोनों को उठाने के बाद अमोनियम हाइड्रोक्साइड बना लेंगे, जो कि इसकी वजह से विलयन के पीएच पे कोई प्रभाव पड़ेगा ही नहीं, क्योंकि यहां से हाइड्रोक्साइड आयन निकल रहा था, तो इसी को तो हमको कम करना था, क्योंकि अगर स्ट्रांग बेस होगा तो वो बेसिसिटी, वो क्षारीयता किसी भी घोल की बढ़ा देगा, तो इसी को हमको कम करना है, तो जिससे प्रभाव पीएच पे कोई ना पड़े। अब अगर हम यहाँ पे अगर अम्ल मिलाते हैं, अभी हमने स्ट्रांग बेस मिला, अब हम स्ट्रांग एसिड मिलाते हैं, प्रबल अम्ल मिला देते हैं, तो ये H प्लस और Cl माइनस में टूटेगा। तो सिंपल कुछ नहीं करना, जैसे वहां पे अमोनियम आयन और हाइड्रोक्साइड आयन में टूट रहा था, तो क्या होगा, यहाँ पे जो हाइड्रोक्साइड आयन आ रहा था वो क्या करेगा, इस हाइड्रोजन प्लस आयन या फिर H प्लस आयन के साथ, इसी की वजह से तो एसिडिटी या फिर अम्लीयता बढ़ने के चांसेस थे बफर विलयन में। अब जब ये हमारे इससे जाकर के मिल जाएगा बफर विलयन के हाइड्रोक्साइड आयन से मिल जाएगा क्या, स्ट्रॉन्ग एसिड का H प्लस आयन, तो क्या होगा, वाटर बन जाएगा। वाटर बनते ही ये न्यूट्रल हो जाएगा, उदासीन हो जाएगा। उदासीन होते ही अभिक्रिया के पीएच पर कोई भी प्रभाव पड़ेगा ही नहीं बफर सोल्यूशन के। क्लियर हो गया? देखिए H प्लस आयन का प्रभाव समाप्त हो जाएगा। अब अगला इसका, इसका निवारण निष्कर्ष क्या निकलता है, इस प्रकार इक्विलिब्रियम साम्यावस्था को बनाए रखने के लिए अमोनियम हाइड्रोक्साइड आयनित होता रहेगा। जितना अमोनियम हाइड्रोक्साइड आयनित होगा उतना ही उससे OH माइनस आयन की वृद्धि निकलती रहेगी। ठीक है, अब दूसरा क्या होगा कि HCl से H प्लस आयन निकलने वाले H2O का अणु बनाते रहेंगे, जैसा मैंने बताया आपको जस्ट पिछले पेज पे, जो HCl से H प्लस आयन निकल रहा है इसी की वजह से पीएच बढ़ने के चांसेस थे, लेकिन उस पीएच को बढ़ने के लिए तुरंत हमने इसके हाइड्रोक्साइड आयन से इसकी रिएक्शन करा दिया, क्योंकि ये हमारा बक्सा बनाया, यहाँ पे हमारा पहले से ही बफर सोल्यूशन है, हमारा बफर घोल है। ठीक है, बफर घोल हमने मान लिया कि यहाँ पे NH4OH वाला घोल बना हुआ है, इसके पास इससे हमारा क्या निकला, अमोनियम आयन और हाइड्रोक्साइड आयन निकला, ये हमारे पास है। ठीक है दोस्तों, समझ में आ रहा है अभी आपको। अब अगर हमने यहाँ पे दुर्बल स्ट्रांग बेस या फिर स्ट्रांग एसिड, प्रबल क्षार या फिर प्रबल अम्ल अगर हम मिलाने की कोशिश करेंगे तो अगर अम्ल मिलाया तो यहाँ पे H प्लस इससे जाकर के मिल करके इसको न्यूट्रल कर देगा। अगर स्ट्रांग बेस लिया तो वो OH माइनस आयन बनाएगा। OH माइनस आयन का मतलब वो बेसिसिटी, क्षारीयता को बढ़ाने की कोशिश करेगा, इसको बढ़ाने की कोशिश करेगा तो ये अमोनियम आयन के साथ मिल जाएगा। इसके मिलने के बाद क्या होगा, इसकी भी सांद्रता कम कर देगा। क्लियर? यही मैं समझाना चाह रहा था, यही इसका सार है जो आपको एक मिनट में मैंने यहाँ पे समझा दिया। तो जो बच्चे लास्ट तक देखेंगे उन्हीं को समझ में आने वाला, क्योंकि कुछ बच्चे जो स्टार्टिंग में ही एक मिनट में देख करके भाग जाएंगे, उनको लगेगा सर बहुत टफ बता रहे हैं। तो मिश्रित विलयन के पीएच मान पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसी के साथ आपका जो बफर सोल्यूशन का लेक्चर है जिसमें पीएच की बात कर रहे थे, ये यहाँ पे क्लियर हो गया कि पीएच की वैल्यू जो होगी वो फिक्स रहेगी। बफर सोल्यूशन में अगर हम एसिड या फिर बेस मिलाते हैं तो उसकी अम्लीयता या क्षारीयता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगर यहां तक जो बच्चों ने देखा है उनसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। अगर आपको मजा आता है तो ऐसे ही चैनल को भी सब्सक्राइब करते रहिए। धन्यवाद दोस्तों।